हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर और आज हम आपके लेके आए हैं यूपी का कुछ इम्पोर्टेंट जीके। तो आप अगर आप लोग नए हैं तो जल्दी से जल्दी अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपको पसंद आता है तो लाइक तो ज़रूर ही करना है, इससे मुझे पता चलेगा कि कितने लोग इस वीडियो को लाइक कर रहे हैं, ताकि जल्दी से जल्दी हम और अच्छा वीडियो आगे लाने की कोशिश करें। तो जल्दी से चलते हैं फिर क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए, पहला हमारा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो है who was the first chief minister of Uttar Pradesh. Question है हमारा, उत्तर प्रदेश का प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो इसमें डायरेक्ट आंसर हम करते हैं। डायरेक्ट आंसर हमारा गोविंद बल्लभ पंत जो थे वो उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री यानी फर्स्ट चीफ मिनिस्टर थे। तो who was the first chief minister of UP? तो आंसर is Govind Ballabh Pant. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है who is the capital of Uttar Pradesh. Uttar Pradesh की राजधानी क्या है? तो आपको सीधे ये जीके के क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। तो उत्तर प्रदेश की राजधानी है Lucknow. The right answer is Lucknow. Lucknow is the capital of Uttar Pradesh. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है when did Uttar Pradesh get its statehood. Uttar Pradesh को अपना राज्य का दर्जा कब मिला, या हम कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश की स्थापना कब हुई? तो हमारा आंसर है 24 जनवरी 1950, यानी 24 जनवरी 1950 में उत्तर प्रदेश को स्टेट का दर्जा मिला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है which is the most populous state in India. Answer है उत्तर प्रदेश। क्वेश्चन था हमारा, भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? अगर जनसंख्या के बारे में, पीपल्स के बारे में अगर बात करें, पॉपुलेशन के बारे में बात करें, तो उत्तर प्रदेश अपना फर्स्ट रैंक लाता है पूरे इंडिया के अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है which is the state with the largest population after Uttar Pradesh. आपको ये भी पता होना चाहिए उत्तर प्रदेश के बाद में दूसरी कौन सी लार्जेस्ट पॉपुलेशन वाली स्टेट है, या फिर बोल सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के बाद में कौन से राज्य में सबसे अधिक जनसंख्या है। तो पहला तो आपको पता है उत्तर प्रदेश है और दूसरा आपका आएगा महाराष्ट्र। उत्तर प्रदेश के बाद में महाराष्ट्र है जो पॉपुलेशन में अपना सेकंड रैंक रखती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
Which is the largest state of India in term of area? क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें तो राजस्थान अपना फर्स्ट रैंक रखता है, ये आपको पता होना चाहिए। फिर हम चलते हैं इसको रिलेट को रिलेट करते हुए, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। What is the place of Uttar Pradesh in term of area? Area के हम बात करें, क्षेत्रफल की दृष्टि से हम बात करें तो उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो उत्तर प्रदेश का वहाँ पर फोर्थ स्थान है, यानी चौथा स्थान आपका उत्तर प्रदेश रखता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, with which country can the size of Uttar Pradesh be compared? Uttar Pradesh के आकार की तुलना किस देश के राज्य से की जा सकती है? तो हमारा आंसर है United Kingdom, UK. United Kingdom की जो ये आपसे पूछा जा सकता है, बहुत सारी स्टेट्स हैं जो अलग-अलग कंट्रीज़ में थोड़ा सा मैच करती हैं, तो वो जो थोड़ा बहुत मैच करती हैं तो उसके अकॉर्डिंग हम उनको नाम दे देते हैं। तो जो आपकी जो उत्तर प्रदेश की कुछ इस तरह की जो ये शेप है, भी आप बोल सकते हैं कि किससे मैच कर रही है, तो ये आपकी यूनाइटेड किंगडम से मैच कर रही है। इस तरह से मैप पे अगर आप देखोगे तो आपको दिखेगा। तो इस तरह से ये शेप है जो आपकी यूनाइटेड किंगडम से मैच कर रही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। How many division are there in Uttar Pradesh? Uttar Pradesh में कितने संभाग हैं? हमारा क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश में कितने संभाग हैं, तो आपका राइट आंसर है एटीन्थ डिवीजन। हम आपको यहाँ पर डायरेक्ट आंसर बता रहे हैं ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो, तो आपको याद रखना है, एक ही वर्ड, वन लाइन वर्ड याद करना है। इस वीडियो को आपको बार बार देखना है, इस वीडियो को आपको दस बार देखना है, इसमें से आपके क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। How many district are there in Uttar Pradesh? Uttar Pradesh में कितने जिले हैं? How many districts in Uttar Pradesh? तो आपको पता होना चाहिए the right answer is 75, यानी 75 जिले हैं आपके यूपी के अंदर, 75 जिले। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा what is the area of Uttar Pradesh? Uttar Pradesh का क्षेत्रफल कितना है? तो आपको क्षेत्रफल पता होना चाहिए, ये है अप्रोक्स दो लाख तिरालीस हज़ार दो सौ छियासी किलोमीटर स्क्वायर। तो ये आपसे पूछ सकते हैं, तो इसमें आपको ऑप्शन में दो लाख चालीस हज़ार भी मिल जाता है, कई बार दो लाख चालीस हज़ार के अप्रोक्स आपको मिल जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है दो लाख चालीस हज़ार के, अगर आप कंप्लीट पूछे तो दो लाख तिरालीस हज़ार दो सौ छियासी, लेकिन आपको कुछ जगह पे दो लाख चालीस हज़ार किलोमीटर स्क्वायर भी मिल सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, when was the Uttarakhand carved out of Uttar Pradesh? Uttarakhand को उत्तर प्रदेश से अलग करके कब बनाया गया था? यानी जो पहले उत्तर प्रदेश के अंदर ही उत्तराखंड, आ, मतलब उत्तराखंड उत्तर प्रदेश का ही पार्ट है, बाद में इसको उत्तर प्रदेश से अलग करके एक अलग स्टेट बना गया, बनाया गया जिसको उत्तराखंड नाम दिया गया। तो ये हुआ था नाइन्थ नवंबर टू थाउजेंड, यानी नौ नवंबर दो हज़ार सन में यह आपका उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से बना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which country share its international border with Uttar Pradesh? कौन सी कंट्री, कौन सा देश आपके अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है उत्तर प्रदेश के साथ में? तो कौन सा है? राइट आंसर is Nepal. जो नेपाल देश है वो उत्तर प्रदेश के साथ बॉर्डर बनाता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, who is the chief minister of Uttar Pradesh? Uttar Pradesh का मुख्यमंत्री कौन है? ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है और सबको पता है, पूरे भारत के लोग जानते हैं कौन है। तो वो हैं फेमस योगी आदित्यनाथ जी, जो कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Who is the youngest chief minister of Uttar Pradesh so far? Uttar Pradesh के अब तक के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री कौन है? तो इसमें आपका राइट आंसर है अखिलेश यादव जी, जो कि एज 38 ईयर की एज में फर्स्ट टाइम मुख्यमंत्री बने थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। How many international airport are there in Uttar Pradesh? Uttar Pradesh में कितने अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं? तो हमारा आंसर है दो, जिसमें से पहला है चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि लखनऊ में स्थित है, और दूसरा है लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि वाराणसी में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which are the major rivers flowing in Uttar Pradesh? कौन सी मुख्य नदियां जो उत्तर प्रदेश में बहती हैं? अपना आंसर है, पहली है गंगा, दूसरा गोमती, तीसरा सरस्वती, चौथा वरुणा, पांचवा यमुना। तो ये आपकी पांच मुख्य नदियां हैं, गंगा, गोमती, सरस्वती, वरुणा और यमुना, जो कि उत्तर प्रदेश में बहती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, where is the headquarter of North Central Railway? North Central Railway का मुख्यालय कहाँ है? तो हमारा आंसर है प्रयागराज जंक्शन रेलवे स्टेशन, यानी आपका प्रयागराज में है, प्रयागराज जो कि यूपी में है। ये भी आपको पता होना चाहिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
ये आपका इंटरनेशनल लेवल का क्वेश्चन भी बनता है, सॉरी नेशनल लेवल का क्वेश्चन भी बनता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, what is the new name of Allahabad? Allahabad का नया नाम क्या है? तो राइट आंसर है प्रयागराज। प्रयागराज का पहले इलाहाबाद था, जो कि योगी जी ने चेंज करके इसको अभी प्रयागराज कर दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Where is the high court of Uttar Pradesh? Uttar Pradesh का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो आंसर है प्रयागराज। सीधा आपको आंसर पता होना चाहिए। तो मुख्य न्यायालय कहाँ पर है, सॉरी उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर is Prayagraj. चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in which district is Vrindavan situated? Vrindavan किस जिले में स्थित है? ये वृंदावन जो स्थान है बहुत ही अच्छा स्थान है, जहाँ पर सभी को जाके मन को शांति मिलती है और बहुत ही अच्छी जगह है ये जाने के लिए, मन की शांति के लिए, जो कि मथुरा डिस्ट्रिक्ट में है और ये यूपी में है। आपको पता होना चाहिए यूपी की मथुरा डिस्ट्रिक्ट में वृंदावन नाम की जगह है, जहाँ पर बहुत सारे लोग जाते हैं अपनी मन की शांति के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, what is the state code of Uttar Pradesh? Uttar Pradesh का स्टेट कोड क्या है? तो क्या है यहाँ पर Uttar Pradesh, U double T A R P R A D E S H. तो यू और P, U P is the state code of Uttar Pradesh. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। How many Rajya Sabha seat are there in Uttar Pradesh? Uttar Pradesh में कितनी राज्यसभा सीटें हैं? तो हमारा आंसर है थर्टी वन, इकतीस सीटें हैं आपकी उत्तर प्रदेश राज्यसभा में। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन पे चलते हैं। How many Lok Sabha seat are there in Uttar Pradesh? तो राज्यसभा तो आपको पता है इकतीस है, इकतीस राज्यसभा, लोकसभा कितनी है? तो राइट आंसर is eighty, अस्सी सीटें आपकी लोकसभा में हैं और इकतीस सीटें आपकी राज्यसभा में हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which Indian state has the highest crime rate compared to other state in India? किस भारतीय राज्य में भारत के अन्य राज्यों की तुलना में सबसे अधिक अपराध हैं? तो राइट आंसर है उत्तर प्रदेश है। अभी ये धीरे धीरे जब से योगी जी आए हैं बहुत ही कम होता चला गया है, उससे पहले बहुत ज़्यादा था क्राइम रेट, अभी थोड़ा ये कम होता जा रहा है और I hope जल्दी से अच्छा हो जाए और ये यहाँ से नाम भी हट जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
Which is the largest police force in world? कहाँ की विश्व, कहाँ की पुलिस बल सबसे बड़ी है विश्व को कंपेयर करने पर भी, यानी विश्व का सबसे बड़ा पुलिस बल कौन सा है? तो आंसर है उत्तर प्रदेश पुलिस, यानी उत्तर प्रदेश की पुलिस है वो विश्व में सबसे बड़ा स्थान रखती है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Where is the headquarter of North East Railway? North East Railway का, नॉर्थ ईस्ट रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? तो आंसर है गोरखपुर। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। How many I I Ts are there in Uttar Pradesh? Uttar Pradesh में कितनी आई I T हैं? तो हमारा आंसर है दो, एक तो आई I T Kanpur, दूसरा I I T B H U Varanasi. तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Where is the National Sugar Institute? राष्ट्रीय शर्करा संस्थान कहाँ है? National sugar institute N S I कहाँ पर स्थित है? तो आंसर है कानपुर। कानपुर में आपकी नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, Where is the Jawaharlal Nehru Medical College in Uttar Pradesh? Jawaharlal Nehru Medical College कहाँ पर स्थित है उत्तर प्रदेश में? तो हमारा आंसर है अलीगढ़। अलीगढ़ में यह स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Which is the popular folk music of Uttar Pradesh? Uttar Pradesh का लोकप्रिय लोक संगीत कौन सा है? तो हमारा आंसर है सोहर, काजरी, गजल, कवाली ईटीसी। ये आपका मुख्य लोकप्रिय गीत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which city of Uttar Pradesh is called city of love? Uttar Pradesh के किस शहर को प्यार का शहर कहा जाता है? जो है आपका आगरा। आगरा में ताजमहल स्थित है। आगरा में ताजमहल स्थित है, जिसको आप प्यार का निशान भी बोलते हैं। तो इसी की वजह से आगरा को प्यार का शहर, सिटी ऑफ लव भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। What is the nickname of Ghaziabad? Ghaziabad का उपनाम क्या है? तो आंसर है गेटवे ऑफ उत्तर प्रदेश। गाजियाबाद का उपनाम है गेटवे ऑफ उत्तर प्रदेश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। What is the nickname of Uttar Pradesh?
उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश पहले गाजियाबाद का था, अब यहाँ पर उत्तर प्रदेश का निकनेम पूछा है, उपनाम पूछा है, तो वो है ताज सिटी। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Which are the top IT cities in Uttar Pradesh? Uttar Pradesh की शीर्ष आईटी शहर कौन से हैं? तो यहाँ पर आंसर है आगरा, लखनऊ एंड प्रयागराज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which month is the hottest in Lucknow? Lucknow में कौन सा महीना सबसे गर्म है? तो आंसर है जून। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। What is the nickname of Lucknow? Lucknow का निकनेम क्या है? तो आंसर है सिटी ऑफ नवाब, या फिर बोल सकते हैं नवाबों का शहर। लखनऊ को नवाबों का शहर बोलते हैं। लखनऊ कैपिटल ऑफ यूपी भी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Who is the governor of Uttar Pradesh? Uttar Pradesh का राज्यपाल कौन है? तो आंसर है आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल है जो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है how many municipal corporation are there in Uttar Pradesh? Uttar Pradesh में कुल कितने नगर निगम हैं? तो हमारा आंसर है, डायरेक्ट कोई पूछे तो 17, और 17 में आपको थोड़ा सा नाम भी बता दें। At present there are 17 municipal corporation in Uttar Pradesh with 1360 wards. Shahjahanpur municipal corporation is the newest municipal corporation in the state. अब हम बात करें कौन कौन सी है, पहली है आगरा, दूसरी है मेरठ, तीसरी है अलीगढ़, अयोध्या, बरेली, फिरोजाबाद, गाजियाबाद, गोरखपुर, सहारनपुर, झांसी, वाराणसी, कृष्णा, प्रयागराज, लखनऊ, मुरादाबाद, शाहजहाँपुर, वृंदावन। ये आपकी 17 म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, नगर निगम है जो कि यूपी में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सॉरी, आज का हमारा क्वेश्चन यहीं पर ख़त्म होते हैं। तो कैसा लगा आज का सेशन बताना सब कमेंट करके। अगर अच्छा लगा तो कमेंट जरूर करना। अगर अच्छा लगेगा आपको तो ऐसे कंटेंट और लेके आएंगे आपके लिए। तो ये आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है RML का एग्जाम होने वाला है और SGPGI का, दोनों में आपसे ये जीके के क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। तो आप लोगों को ये क्लियर कर लेना चाहिए। साथ में हमारे चैनल पर जो डेली करंट अफेयर्स की क्लासेस आती हैं उसको भी अटेंड किए, वहाँ से भी आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। तो करंट अफेयर्स और जीके में आपके क्वेश्चन बनेंगे जो आपको देखना है और यहाँ से सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आपको एक बार ये ज़रूर देख लेना है। इसके अलावा अगर आप पढ़ सकते हैं तो पढ़े, नहीं तो हम कोशिश करेंगे कि आपको सब कुछ इसके अंदर कवर करवा दिया जाए। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके तो ज़रूर ही बताना है, नहीं तो नेक्स्ट वीडियो नहीं आएगा। Thank you for watching.